चार साल के पीरियड में ही मर्डर्ड थर्टी लेडीज। वो पहले औरतों का Murder करता था, उसके बाद उनकी डेड बॉडी का रेप कर कर उनको जंगल में दफना देता था।
Dark, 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 dark psychology.
Ted Bundy. Uh, Ted Bundy.
Ted Bundy.
Ted Bundy.
Ted Bundy. Ted Bundy. Ted Bundy.
See is that many of the onlookers are women. Are you a little scared when you look at him?
He just doesn't look like the type to kill somebody.
Believe he murdered dozens of women.
Ted Bundy was the killer.
Ted Bundy history का सबसे infamous Seriel Killer. उसने 1970 से 1980 के बीच में बहुत ही ज़्यादा डेविलिश क्राइम करे जिससे पूरी दुनिया चौंक गई। वो पहले औरतों का Murder करता था, उसके बाद उनकी डेड बॉडी का रेप कर कर उनको जंगल में दफना देता था और फिर मूव ऑन करता था एक दूसरी औरत को पकड़ने के लिए। चार साल के पीरियड में ही मर्डर्ड थर्टी लेडीज एंड उसको हम एक हैवान कह सकते हैं because he also did the same thing with the twelve year old girl. अब आपको लग रहा होगा अगर इतने छोटे पीरियड में उसने इतने सारे लोगों को पागल बनाया तो या तो वो बहुत अमीर होगा या फिर उसका कोई बहुत स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल बैकग्राउंड होगा, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। वो एक नॉर्मल इंसान था, बट उसको Dark psychology की ट्रिक्स यूज करनी आती थी। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक करा है तो या तो आपकी क्यूरियोसिटी आपको यहाँ तक लेकर आई है या फिर आप एक unfair advantage चाहते हैं अपनी लाइफ में औरों के ऊपर। बट आज मैं आपको सात Dark psychology की ट्रिक्स बताने वाली हूँ ताकि अगर कोई ये आपके ऊपर करने की कोशिश करे तो आपको पहले से ही पता हो कि दिस इज अ ट्रिक और आप उसके लिए फॉल ना हो। प्लस ये ट्रिक्स को कभी-कभी हम अच्छी चीज में भी यूज कर सकते हैं अपनी इमेज और अच्छी बनाने के लिए। एंड Dark psychology कोई भी काला जादू नहीं है। अब स्टार्ट करते हैं एक एक करके वो सात ट्रिक्स। पहली ट्रिक है नीड क्रिएशन। Ted bundy अपने विक्टिम्स को आइडेंटिफाई करने के बाद उनके वीक पॉइंट्स पे फोकस करता था। जैसे कि एक लड़की थी, उसको अंधेरे से बहुत डर लगता था, तो उसने उसके घर की बिजली ही काट दी और फिर Ted bundy वहां पे खुद ही पहुंच गया उस लड़की के घर की लाइट ठीक करने। ऐसे वो रोज उस लड़की के घर की लाइट काट देता था और धीरे-धीरे वो रोज खुद ही टेड को कॉल करती रहती थी उस लाइट को ठीक करने के लिए, बिकॉज टेड उसको अंधेरे में भी कंफर्टेबल फील करवाता था और उसके घर की लाइट भी ठीक कर देता था, इसलिए वो लड़की टेड से बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो गई और धीरे-धीरे उसने अपनी जरूरत उस विक्टिम की लाइफ में बना दी। और जब उस लड़की ने टेड पे पूरा भरोसा कर लिया तो टेड ने बहुत ही बेरहमी से उसको मौत के घाट उतारा और उसके बाद उसकी बॉडी के साथ मल्टीपल टाइम्स रेप करा। अब ये नीड क्रिएशन की ट्रिक Ted bundy ने तो बहुत ही बुरे पर्पस के लिए यूज करी, बट ये नीड क्रिएशन की ट्रिक बहुत सारे ब्रांड्स भी यूज करते हैं और आप भी अपनी डेली लाइफ में यूज कर सकते हो एक गुड वे में। जैसे कि आपको एक एग्जांपल से समझाती हूँ।
जब लिस्ट्रीन पहली बार लॉन्च हुआ था तो it was a flop product, उसको कोई भी नहीं खरीद रहा था। फिर इन मार्केटिंग वालों ने कम्प्लीटली न्यू डिजीज का इजाद करा जिसका नाम था हेलिटोसिस। फिर उन्होंने कुछ लड़कियों के एड्स बनाए जहां पर वो लड़कियां बता रही थी कि हेलिटोसिस की वजह से उनकी शादी नहीं हो रही और साथ ही उन्होंने दिखाया कि इसका इलाज सिर्फ लिस्ट्रीन कर सकता है। और फिर क्या, अगले दो डिकेड्स में लिस्ट्रीन हर घर में मिलने लगा। इनफैक्ट मेरे घर में भी है। इसी Dark psychology को सपोर्ट करते हुए कॉन्स्पिरेसी थ्योरी सुनो। कोरोना वायरस को चाइना की एक मेडिसिन कंपनी ने फैलाया था। उन्होंने पहले ही उसकी दवाई बना ली थी ताकि जब वायरस फैले तो सिर्फ उनकी दवाई बिके और वो रिच हो जाए, लेकिन उनका प्लान फेल हो गया और पूरी दुनिया को कोरोना वायरस झेलना पड़ा। तो इसलिए Dark psychology के इस ट्रिक को राइट वे में राइट अप्रोच से यूज करना बहुत जरूरी है। आने वाली छह ट्रिक्स इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बट उससे पहले मैं आपको Frnd App के बारे में बताना चाहती हूँ। अगर आप एक बडिंग क्रिएटर हो और मोनेटाइजेशन अपॉर्चुनिटीज ढूंढ रहे हो तो this app is for you. Frnd app India का number one social discovery platform है जहां पर आप नए लोगों के साथ video call and audio call कर सकते हो और उनसे एक बहुत ही अच्छा कनेक्शन बना सकते हो। बिलीव मी, Frnd App आपके लिए एक गेम चेंजर हो सकता है। सोचो आप महीने के एक लाख से ज्यादा कमा रहे हो और साथ में अपने इंस्टाग्राम फॉलोअर्स को भी बढ़ा रहे हो। वेल, आप सोच रहे होंगे कि एक सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म से कोई एक लाख कैसे कमाता है। चलो मैं आपको बताती हूँ। Frnd App एक कम्युनिटी बना रहा है बडिंग इन्फ्लुएंसर्स की, जो अपने 20 मिलियन प्लस यूजर्स को कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, पर्सनालिटी डेवलपमेंट और कॉमन रिलेशनशिप प्रॉब्लम सॉल्व करने में गाइड कर सकते हैं। और आप भी इसमें शामिल हो सकते हैं Frnd App पे एक Celebrity ट्रेनर बनने के लिए। बट वेट, अगर आपके इंस्टाग्राम पे 2000 से ज्यादा फॉलोअर्स है और यूट्यूब पे 1000 से ज्यादा सब्सक्राइबर्स है तो आप एक लाख से भी ज्यादा कमा सकते हो। इनका आवरली रेट 1500 है। I feel it's perfect for gaining some extra independence. Plus आप अपनी कंफर्टेबल लैंग्वेज में चैट कर सकते हो। So what are you waiting for? Start using Frnd app. The link is in my description. And उनके मोटिव में उनके साथ जुड़ जाओ to make young minds more confident and more socially active. अब चलते हैं उस दूसरी Dark psychology trick की तरफ जो Ted Bundy यूज करता था। Ted Bundy used to use the trick named as guilty pleasure. Ted Bundy की सबसे शॉकिंग बात पता है क्या है? जब उसके सारे क्राइम्स वर्ल्ड के सामने आ गए थे तब भी वो नई लड़कियों को अपना शिकार बना लेता था। यहाँ तक कि Ted Bundy के केस में जो फीमेल एडवोकेट उसके अगेंस्ट कोर्ट में एविडेंस पेश कर रही थी उसको भी टेड ने अपना विक्टिम बना लिया। बट how? ये सब पॉसिबल है गिल्टी प्लेजर को यूज करके। और ये टेक्निक बड़े-बड़े ब्रांड्स भी यूज कर रहे हैं, जैसे कि सिगरेट ब्रांड मार्लबोरो। पहले मार्लबोरो ने काउबॉयज वाले एड को इंट्रोड्यूस करा जो हॉर्स पे चढ़ के सिगरेट फूकते थे और माचो लगते थे। जब सिगरेट के एडवर्टीजमेंट पे बैन लग गया तो उन्होंने कबीर सिंह जैसी मूवीज को पैसे देकर हीरो के कूल सीन्स में सिगरेट ऐड करवाना चालू कर दिया, जिससे कि मेल टॉक्सिसिटी प्रमोट हो और जो टीनेजर्स ऐसी मूवीज देखे उनके माइंड में ये पिक्चर बन जाए कि सिगरेट पीने से इंसान माचो और कूल लगता है। तो even after knowing all the side effects of cigarette, cigarette की सेल्स ईयर ऑन ईयर बढ़ती जा रही है एंड इस Dark psychology के विक्टिम्स की संख्या भी। तो जैसे कि सिगरेट के बॉक्स पे लिखा होता है कि इसको पीने से आपको कैंसर हो सकता है और आप मर सकते हो और लोग फिर भी सिगरेट पीते हैं, ऐसे ही Ted Bundy गिल्टी प्लेजर को यूज करके उन लड़कियों का पागल बनाता था जिनको पता था कि अगर वो उसके साथ रहेंगी तो उनकी लाइफ जा सकती है, बट फिर भी वो चूज़ करती थी उसके साथ रहना। इनफैक्ट ऐसे एग्जाम्पल्स आप भी आसपास बहुत देखते होंगे जो बहुत ही टॉक्सिक रिलेशनशिप्स होते हैं, बट फिर भी people choose to live in those toxic relationship क्योंकि उसमें उनका गिल्टी प्लेजर छुपा होता है। मतलब ऐसा प्लेजर जिसमें प्लेजर तो मिल रहा है बट उस प्लेजर के साथ उनको गिल्ट भी हो रहा है, बट वो प्लेजर इतना हाई है कि लोग गिल्ट को भूल जाते हैं। तो बेसिकली Ted bundy की पर्सनालिटी बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग थी, जिसकी वजह से वो इरेजिस्टेबल था, लोग उसके साथ रहना ही चाहते थे at any cost. Third is web of lies. Ted हमेशा अपने विक्टिम्स को अपनी लाइफ के बारे में बहुत ही सैड स्टोरी सुनाता था। शायद आपके आसपास भी कोई ना कोई ऐसा ज़रूर हो जो हमेशा अपने चाइल्डहुड की, अपने पास्ट की इतनी सैड स्टोरी सुनाता है कि आप हमेशा उसके लिए सिंपथेटिक हो जाते हैं। वो ऐसा बताता था कि चाइल्डहुड में उसके साथ कितने अत्याचार हुए, वो कितने ट्रॉमाज एक्सपीरियंस कर चुका है, जैसे कि उसकी माँ बचपन में ही मर गई थी, उसके फादर उसे फिजिकली अब्यूज करते थे, एंड ऐसी स्टोरी सुनाकर वो विक्टिम को खुद से कनेक्टेड फील करवाता था। और Dark psychology के अकॉर्डिंग ये झूठ बोलना भी एक आर्ट होता है। मैं आपको बताती हूँ कि इस आर्ट को कैसे यूज कर सकते हैं। जैसे मान लो आज आप अपनी मीटिंग में लेट हो जाओ और आप अंदर रूम में घुसते ही बोलो सॉरी ट्रैफिक था इसलिए मैं लेट हो गया, तो मैक्सिमम लोगों को लगेगा कि आप झूठ बोल रहे हो। बट वहीं पर अगर इस झूठ में आप कुछ सच मिला दो तो ये झूठ भी सच लगने लगेगा। जैसे कि आपके ऑफिस के पास ऐसा कोई मोड़ हो जहाँ से एक साथ बहुत सारे बच्चे निकलते हो बिकॉज वहां पर कोई स्कूल हो, तो आप उस झूठ में एक सच मिला सकते हो कि जब मैं नौ बजे उस जगह के पास था तो बहुत ज़्यादा बच्चे वहाँ पे थे बिकॉज तभी स्कूल स्टार्ट होने वाला था और उस वजह से उस रोड पे बहुत ज़्यादा जाम लगा हुआ था। फिर मैं नाइन फिफ्टीन तक उस जाम से निकला और फिर पंद्रह मिनट मुझे यहाँ पहुंचने में लग गए। इससे क्या हुआ, अब भी आपने बोला झूठ ही, बट आपने उसको कुछ रियल लाइफ ट्रू सिचुएशंस के साथ इंटीग्रेट कर दिया और अब आपका झूठ कम झूठ लग रहा है और ज़्यादा सच लग रहा है। और वेब ऑफ लाइज में हमेशा आप इंसान को अपनी पर्सनल लाइफ की ऐसी दुख भरी स्टोरी ज़रूर सुनाते हो जिससे वो आपसे ज़्यादा रिलेट करने लगे। और ये स्ट्रैटेजी बहुत सारे ब्रांड्स भी यूज़ करते हैं। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे फाउंडर्स की सैड दर्दनाक स्टोरीज सोशल मीडिया पे बताई जाती है ताकि लोग उनके ब्रांड से एक सिंपैथी लाए और उनके ब्रांड से ज़्यादा चीज़ें खरीदे। इनफैक्ट ये चीज़ें बहुत सारे पॉलिटिशियंस भी यूज़ करते हैं, फिर चाहे राहुल गांधी के अपने सैड किस्से बार बार दोहराने की बात हो या फिर मोदी जी की ऐसी पोजिशनिंग की बात हो कि वो बचपन में चाय बेचते थे। Fourth is delusion. Ted Bundy जिन भी लड़कियों के साथ ये हीनियस क्राइम्स करता था वो पहले उनको पूरी दुनिया से थोड़ा कट ऑफ कर देता था। जैसे ही लड़कियां उसके अराउंड कंफर्टेबल होती थी वो उनके साथ फिजिकल अब्यूज शुरू कर देता था और उनसे ऐसे एक्ट्स करवाता था जिससे वो बिल्कुल भी नहीं करना चाहती थी। बट ये पेन एंड्योर करते हुए भी लड़कियां उसके साथ रहती थी बिकॉज टेड उन्हें तब तक पूरी तरीके से डिल्यूजनल बना चुका होता था, जिससे उनको इस पेन में भी प्लेजर मिलने लगता था। वो बाहर की दुनिया से पूरी तरीके से कट ऑफ हो जाती थी। यही सेम Dark psychology की ट्रिक का शिकार ना जाने कितने पब्स और क्लब्स में जाने वाले लोग रोज होते हैं। वहाँ पे गैम्बलिंग डेंस होती है जिसमें ना तो कोई भी विंडो होती है और ना ही आसपास घड़ी होती है, जिससे कि इंसान को टाइम का पता ना चले और वो लगातार गैम्बल करता रहे। गैम्बलर्स को डिल्यूजनल बनाने के लिए उनके अराउंड सुंदर सुंदर लड़कियां रख देते हैं क्लब्स वाले, जिससे कि वो लोग और ईगो पे ले जाकर ज़्यादा से ज़्यादा पैसे लगाए।
प्लस वो कॉन्स्टेंटली उनको अल्कोहल सर्व करते रहते हैं और ये अल्कोहल वो उनको फ्री में सर्व करते हैं सो दैट कम्प्लीटली सैनिटी खो दे वो बंदा और नशे की हालत में बहुत ज़्यादा लॉस होने के बावजूद भी वो पैसे लगाना बंद ना करे। मैंने आपको अभी तक जितनी भी टेक्निक्स बताई, इनमें एक चीज़ कॉमन है कि इंसान को पता है कि वो किसी चीज़ में फंस रहा है और वो फिर भी वो चीज़ कर रहा है और यही Dark psychology की ब्यूटी है। Fifth is false perception. Ted Bundy एक ही बार में मल्टीपल लड़कियों को अपना शिकार बना लेता था। जब भी वो कहीं बाहर जाता था तो जो भी लड़की उसके साथ होती थी वो उसके साथ इतना अच्छा बिहेव करता था कि आसपास वाली इवन जो मैरिड औरतें होती थी वो भी देखकर सोचती थी कि यार ये लड़का कितना अच्छा है। आसपास की लड़कियां टेड को बहुत ही अच्छे इंसान के रूप में परसीव करती थी और उससे अट्रैक्ट हो जाती थी और खुद ही टेड का शिकार बनने चली जाती थी। और इस Dark psychology का शिकार हम सब बचपन से होते आ रहे हैं। किसी भी नॉर्मल इंसान से पूछो, उसको आईफोन चाहिए, उसको मर्सिडीज चाहिए, उसको चाहिए कि उसका वार्डरोब गुची एलवी के कपड़ों से भरा हो। इनमें से 99.9% लोगों को इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत भी नहीं है, बट ऐसी परसेप्शन बना दी गई कि अगर आपके पास ये चीज़ होगी तो आप औरों से स्पेशल हो जाओगे। एंड हाँ, इनमें से मैक्सिमम लोगों को इनके एक्चुअल फीचर्स भी नहीं पता होंगे, बट बस बचपन से हमें सिखाया गया है कि ये चीज़ें होती है तो आपका स्टेटस हाई हो जाता है, आप औरों से अलग हो जाते हो। ऐसी उन लड़कियों को लगता था कि अगर टेड जैसा लड़का मेरे साथ रहेगा और जैसा भी है वो इस लड़की के साथ कर रहा है ऐसा वो मेरे साथ करेगा तो और लोग मुझे कितना स्पेशल समझेंगे। और यही होती है फॉल्स परसेप्शन। और अगर हम फॉल्स परसेप्शन का चश्मा हटाकर देखें तो मर्सिडीज एक नॉर्मल कार ही तो है, आईफोन एक नॉर्मल फ़ोन ही तो है, गुची एंड एलवी भी नॉर्मल कपड़े ही तो है। एंड इसी फॉल्स परसेप्शन के चलते हुए हम सोशल मीडिया पे औरों की लाइफ, औरों के रिलेशनशिप्स को देख के अपने रिलेशनशिप्स को एकदम स्पॉइल कर लेते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि वो कितने अच्छे हैं। बट ट्रस्ट मी, कोई भी रिलेशनशिप परफेक्ट नहीं होता, किसी की भी लाइफ परफेक्ट नहीं होती। ये सब एक फॉल्स परसेप्शन है जो आपके अराउंड क्रिएट करा जाता है। Sixth trick is being omnipresent. ये ट्रिक तो मैं खुद भी यूज़ करती हूँ। ओमनी प्रेजेंस का मतलब हर प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट होना। ये ट्रिक मैं ऐसे यूज़ करती हूँ बिकॉज कुछ टाइम पहले मेरे को इंस्टाग्राम पे काफ़ी अच्छा फॉलोअर बूम मिला था, तो तब मुझे भी किसी ने कहा था कि हो सकता है आपको इंस्टाग्राम आपका फेवरेट प्लेटफॉर्म हो बिकॉज वहाँ पर आपने सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स गेन करे, बट आपको हर प्लेटफॉर्म पे थोड़ा थोड़ा प्रेजेंट ज़रूर होना चाहिए ताकि लोग आपको हर प्लेटफॉर्म पे देखें और आपकी इमेज उनके दिमाग में छप जाए। अब बात करते हैं ted bundy कैसे ओमनी प्रेजेंट रहता था। टेड अपने विक्टिम पे काफी कड़ी सुपरविजन रखता था। उसे पता होता था कि उसके विक्टिम की लाइफ में क्या हो रहा है। अगर उसका विक्टिम थोड़ा सा सैड होता था तो वो तुरंत उसके सामने चॉकलेट और फ्लावर लेके पहुंच जाता था, और अगर विक्टिम हार्ट ब्रोकन होता था तो वो लड़की को इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए उसके आसपास प्रेजेंट होता था। ये सब करके वो विक्टिम का पूरा ट्रस्ट जीत लेता था और फाइनली उसको मौत के घाट उतार देता था। और ted bundy ज्यादातर ऐसे ही लोगों को पकड़ता था जो हार्ट ब्रोकन होते हैं, जिनका रिसेंटली ब्रेकअप हुआ होता है, क्योंकि वो लोग ज्यादा वल्नरेबल होते हैं। तो इससे आप क्या सीखते हो? अगर आपका भी रिसेंटली हार्ट ब्रेक हुआ है या ब्रेकअप हुआ है तो आप कुछ टाइम अकेले रह लो, बट अपनी चॉइसेस पे कॉम्प्रोमाइज मत करो, वल्नरेबल मत हो लोगों के सामने।
और जैसे टेड अपने विक्टिम्स पे कड़ी नज़र बनाए रखता था, वैसे ही बड़ी बड़ी कंपनीज भी हम पे कड़ी नज़र बनाए रखती है। जैसे कि आपने देखा होगा, अगर मान लो आप अपने इंस्टाग्राम पे कोई खाने की वीडियो को लाइक कर दो या उसको ज़्यादा देर तक देख लो, तो आने वाली कुछ वीडियोज़ आपको उस फूड से रिलेटेड ही दिखती रहेंगी और फिर आपको गूगल सर्च में, यूट्यूब पे हर जगह वही चीज़ दिखेगी। तो इसी को ही हम कहते हैं कि हम इस डिजिटल दुनिया का एक शिकार बन जाते हैं। और बहुत से लोग को आपने भी कहते हुए सुना होगा कि उनका फ़ोन उनकी बातें सुनता है, जिस चीज़ के बारे में वो किसी से बात कर रहे होते हैं अगले दिन उसी चीज़ की उन्हें एड्स आने लग जाती है। और इस कंटेंट बॉम्बार्डमेंट की स्ट्रेटजी की वजह से मार्केट में एक नया शिफ्ट आ रहा है from intent buying to induced buying, जहाँ पे आप ज़रूरत के हिसाब से नहीं, कंटेंट से इंड्यूस होकर चीज़ें बाय करते हैं। और आप ऐसी चीज़ें भी खरीद लेते हो जिनकी आपको शायद बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बट आपको बार बार दिखाई गई और आपके दिमाग में बैठ गई वो चीज़ें। Seventh and the last trick is exaggerating incidents. जब भी टेड अपने विक्टिम्स को अप्रोच करता था तो काफ़ी हाइप्ड वे में करता था, लाइक गोल्ड की ज्वेलरी पहन के, महंगे वॉचेस पहन के, महंगे कपड़े पहन के, ताकि उन विक्टिम्स को लगे कि यार ये बंदा कितना अमीर है और जब हम इसके साथ रहेंगे तो हम भी शायद इतने ही अमीर हो जाएंगे। वो उनसे ऐसी बातें करता था कि वो सोच रहा है कि वो एक बड़ी कंपनी को एक्वायर करे या फिर एक नया बंगलो खरीद ले। ये सारी बातें सुन के विक्टिम्स को लगता था कि वो सच में बहुत अमीर है और उनके साथ उनका फ्यूचर बहुत अच्छा होने वाला है, और लड़कियां टेड की बातों में आकर उसका शिकार बन जाती थी। मतलब फेक सपने बेचना। आपने भी देखा होगा आपके आसपास ऐसे बहुत लोग होंगे जो फालतू की फेंकते होंगे कि वो ये बिजनेस डील करने वाले हैं, वो ये करने वाले हैं, वो करने वाले हैं। ये कुछ भी नहीं है, बेसिकली ये इंसिडेंट्स को एग्जैजरेट करने का तरीका है और जो थोड़े भोले लोग होते हैं वो इसका शिकार बन जाते हैं क्योंकि उनको ये लगता है अरे वाह, इसके साथ रहकर तो मेरी भी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। और इस Dark psychology की ट्रिक का शिकार हम सब बचपन से बनते आ रहे हैं। बताती हूँ कैसे। बहुत सारे कोचिंग इंसिडेंट्स, एडवर्टीजमेंट और एग्जैजरेटेड इंसिडेंट्स के थ्रू ऐसा दिखाते हैं कि आईएएस बनना ही सब कुछ है, या फिर आईआईटी में अगर वो चले गए तो उनकी लाइफ कितनी क्रेजी हो जाएगी। ये सब सुनकर एक नॉर्मल बच्चा जिसकी स्किल सेट कुछ और होती है वो इन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन ले लेता है, पर इन द एंड वो बच्चा ना ही आईआईटीएन और ना ही आईएएस बन पाता है और उसके रियल टैलेंट की हत्या कर दी जाती है इन बड़े बड़े कोचिंग माफियाज के द्वारा। इसलिए इस Dark psychology की ट्रिक को अगर मैं समअप करूँ तो इट इज़ किसी को ज़रूरत से ज़्यादा बड़े बड़े सपने दिखाना। अब तक आपने Dark psychology के बारे में बहुत कुछ सीखा। ये टेक्निक्स बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है अगर इन्हें अच्छे से यूज़ करा जाए तो। But please remember, power comes with a huge responsibility. जैसे Ted bundy ने इन सबको यूज़ करके इतने सारे लोगों की लाइफ बर्बाद कर दी, बट आप इनको यूज़ कर कर बहुत सारे लोगों की लाइफ में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हो, प्लस अपने लिए भी इस लाइफ को और ज़्यादा सुंदर और अच्छा बना सकते हो। एंड मेक श्योर कर सकते हो कि कोई आपके अराउंड आपके साथ तो ये ट्रिक यूज़ नहीं कर रहा। इससे आप लोगों के झांसे से बच जाओगे और काफ़ी स्मार्ट बन जाओगे। Knowledge is power, use it wisely. और अगर सच में वाइज हो तो मेक श्योर कि आप मुझे सब्सक्राइब कर लो। Thank you.